नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नम्रिता शर्मा कोई रोड आक्सिडेंट होता है कोई किसी चीज में इन्वाल्व है और हम किसी को हॉस्पिटल लेकर पहुंचेंगे तो पुलिस हमें घेड लेगी तमाम तरह से हम से सवाल होंगे और इन सब पचड़ों से बचने के लिए कई बार हम सड़क पर चीजों को देखते हैं लेकि किसे जागरो कर रहा है मान लीजिए आपने देखा कि किसी का रोड आक्सिडेंट हुआ है कोई सड़क पर गिरा पड़ा है किसी को चोट लगी है अगर आप उसे अस्पताल पहुंचाते हैं तो फिर सड़क मंत्राले ने बाकाइदा एक बयान जारी किया है जिसमें ये कहा गया है कि 5,000 रुपे का नगत इनाम उस शक्स को दिया जाएगा जो किसी भी पीडित को अस्पताल तक पहुंचाएगा बता दे आपको सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्राले ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के प्रधान सचिवो और परिवहन सच पत्र लिखा है जिसमें कहा गया है कि ये योजना 15 अक्टूबर से शुरू होने जा रही है और ये 31 मार्च 2026 तक प्रभावी रहीगी कुछ साल के लिए इसे आप ट्राइल समझ लीजिए डेमो समझ लीजिए ऐसा इसली किया गया है ताकि लोग पहले जागरूख हो सके और ये जो योजना शुरू की जा रही है इसमें कितने लोग बढ़ चड़ कर हिसा लेते हैं इसलिए ये जो नकत राशी है इसका एलान किया गया है मंत्राले ने सोमवार को ये बयान जारी किया जिसमें कहा गया नेक मददगार को पुरुसकार देने की योजना के लिए दिशा निर्देश जारी किये गए मंत्राले ने कहा इस योजना का मकसद आपात काली निस्थिती में सडक दुरगटना पीडितों की मदद करने के लिए आम जनता को प्रेरित करना है जाहिर सी बात है ये एक बहुत बड़ी पहल है जो मंत्राले की तरफ से की गई है उमीद की जा सकती है कि ऐसे में लोग बढ़ चड़ कर इसमें हिस्सा लेंगे इस योजना के तहट चाहिए आप इसे फिर 5000 का लालश कह लीजे या फिर कह लीजे कि लोगों के मन में एक जागरुपता आएगी इसको लेकर और अगर वक्त पर लोगों को अस्पताल पहुँचाए जाएगा तो निश्चत तोर पर उमीद की जा सकती है कि उनकी जान बचाई जा सकेगी तो ऐसे में रोड अक्सिडेंस में मरने वालों का आखड़ा भी कम होगा तो ये जो योजना शुरू की है सड़क परिवहन मंतर वाले ने इसको लेकर आप क्या सोचते हैं आपको लगता है कि ये प्रभावी साबित होगी कमिंच करके अपनी राय हमें ज़रूर बता